साथ में आसमान पर बैठा हुआ परमात्मा तुमारा बाग नहीं लिखता है हर आदमी का इनर साफ्टवेर विचारों के रूप में अलग-अलग जिन्दगी में आपने देखा होगा कुछ ब्यक्ति बड़ी सरलता से सफलता प्राप्त कर लेते हैं मन्चाही चीजों को प्राप्त करते हैं दूसरे रवह लोग जो बड़ी मेहनत करते हैं ता कहीन जाकर उनको सफलता मिलती है तीसरे लोग जिन में 90% से भी अधिक लोग सामिल हैं ऐसे लोग हैं जो बढ़ा परिश्णम करते हैं बड़ी मेहन气 करते हैं इसके बावजूद भी जिंदगी में अस्फल राजाते हैं इन तीनों प्रकार के व्यक्तियों में मुख्य फर्क क्या इसका उत्तर देने के निये आपको एक बगीचे में ले चलता उस बगीचे में तरा तरा के फूल खिले कोई रजनी गंधा का, कोई गुलाप का, कोई जूही, तो कोई चमेली का फूल कोई छोटा, कोई बड़ा, कोई इस रंग का, कोई उस रंग का, कोई इस सुगंद का, कोई उस सुगंद का जब कि मिट्टी सब की एक है, सारे पौदों को एक ही प्रकार का पानी दिया जाता है, एक ही प्रकार की खात दी जाती है, उनके ऊपर की हवाएं भी एक सी है, और उनके ऊपर का आस्मान, उनके ऊपर का सूरज भी एक ही है, और उनकी सेवा करने वाला माली भी एक ही, सब कु बुलोगा इनर साफ्ट बेर पीज के रूप में अलग-अलग है ठीक यह कारण है हर आदमी का इनर साफ्ट बेर विचारों के रूप में अलग-अलग है विचार ही मनुष्य रूपी ब्रिक्ष का इनर साफ्ट बेर है विचार ही बीज है विचार का बीज ही मनुष्य के भीत जर विरार्ट बिक्ष के रूप में बिक्सित होता। विचार मनरसी की सबसे अद्पूच सकती है। कोई भी चैज इस अस्तित्त में दो बार प्रकट होती है pada लिए उसके बाद असलियत में प्रकट होती है, असलियत में नहीं लिखता तुम जैसा जैसा सोचते हो जैसा जैसा विचार करते हो भगवान बुद्ध कहते हैं वैसा वैसा ही तुम बनते चले जाते हो You become what you think. हमेशा याद रखना तुम जो भी हो वही हो जो तुमने अनन्द बार चाहा है विचाहा है जिसकी बाव ना की तुमारा आज का जीवन वही है जैसा जैसा तुमने कल सुछा था और तुमारा कल का जीवन वही होगा जैसा जैसा तुम आज सोचते हो, इसलिए अपनी सोच को बदल कर तुम अपना पूरा जीवन, पूरा भाविस से बदल सकते हो Change your thoughts and you change your destiny विचार सक्ति के विज्ञान का सार सिर्फ इतना है You get what you think about or focus upon whether you want it or you don't want it जिन चीजों के बारे में आप निरंतर सोचते रहते हैं जिन चीजों पर आपका ध्यान निरंतर केंद्रत रहता है वह चीजें आपकी जिन्दगी में अवस्य साकार होती हैं चाहे आप उन्हें पाना चाहते हैं, अथ्वा पाना नहीं चाहते यह अपवात रहे इतनी हम है किसी चीज के बारे में सोचते रहना द्रंतर चिंता करते रहना भी उस चीज को पाने का आमंत्रण बन जाता है जिस तरफ तुम्हारा ध्यान द्रंतर लगा रहता है वो चीज आकरशित होती हुई तुम्हारी तरफ चली आती है इसलिए अमेशा कहता हुँ अगर तुम्हें द्रंतर इस बात का डर लगा रहता है तुम्हें परिक्षा में फेलना हो जो दुनिया की कोई ताकत तुम्हें फेलोने सुरोक नहीं सकती सारांस यह है कि जिन चीजों को तुम जिन्दगी में साकार होता हुआ देखना चाहते हो उनी चीजों पर द्यान केंद्रित करो उनी चीजों को अपनी चर्चा का अपने विचार का विचे बनाओ जिन चीजों से बचना चाहते हो उनका इसमनल भी न करो उनकी चिंदना भी न करो उनकी सोच भी न करो उनका विचार भी न करो अधिकान से लोग इस जीवन में वही चीजे मिलती हैं जिन्हें पान नहीं चाहते जो असफलता के डर से भाए रहते हैं उन्हें असफलता ही मनती जो भूत प्रेत के भाय से भारे रहते हैं उन्हें भूत प्रेत जरूर पकड़ता है वो कहीं न कहीं से जरूर खोज लेता है ऐसे ब्यक्ति को और ऐसे ब्यक्ति के पास पहुंची जाता है इसलिए मैं कहता हूँ विचार सक्ति के विज्ञान का महत तो पुरूंट आयाम है, ठिंक बिग, ड्रीम बिग, क्योंकि जिन चीजों पर आपका विचार के इंद्रित होगा, वही चीजें आपकी जिन्दगी में आएंगी, दूसरी चीजें नहीं आएंगी, इनर सॉफ्ट बेर, जिस चीज से जुड़ा है, बिचार जिन जिन चीजों के भरे, आपको तमाम सारी चीजें जिन्दगी में सिर्फ इस लेने मिलती, कि उन चीजों का आप बिचार कभी करते ही नहीं, उन चीजों की सोच करते ही नहीं, उन चीजों की खोज, उन चीजों की तलास कभी दरते ही नहीं, कितना भी बड़ा हो सपना, कितनी भी बड़ी हो आखांग्छा, जब आखांग्छा, वो सपना आप देखने लगते हैं, तो उसको पूरा करने के लिए आपके भीतर जो सक्तिया छिपी हैं, वो जाकती हैं, अगर सपना नहीं देखते हैं, तो छिपी भी सक्तियां, सोई की सो एक अपने हाथ में छूरा लेकर आपकी तरफ दोड़ पड़े और आपको पक्का पता हो जाए कि वह आदमी अपना छूरा आपकी छाती में भौग देने वाला है ऐसी परिस्तिती में जब आप भागेंगे तो वैज्ञानिक परिक्षडों में पाया जाया है कि ऐसी परिस्त सक्ति कहां से आजाती असमान से नहीं सक्ति तो आपके भीतरी चिपी हुई थी जब चुनोती आई जब लक्ष सामने आया जीवन को बचाने का तब वो सक्ति चागती है और आपकी स्पीड सामान स्पीड से कई गुना जादर बढ़ जाती इसलिए जब आपके सामने जब रजागती